हेलो बच्चों, welcome to our YouTube platform Top Coaching। मैं धनंजय, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। और बच्चों आज हम लोग बड़ा अच्छा क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। मींस बड़ा जिज्ञासा रहती है जब हम लोग ऐसे क्वेश्चन देखते हैं कि prove that one equal to two. भाई वन को टू में कैसे इक्वल करें या two plus two equal to five, मतलब इस तरीके के जब क्वेश्चन देखते हो तब मन में उठता है क्वेश्चन कि भाई ये कैसे हो सकता है, क्या ये सच है या गलत है। तो इसी पर बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग प्रूफ करेंगे कि वन इक्वल टू टू कैसे हो गया और बाद में प्रूफ करेंगे ये चीज कि ये कहां पर हम लोगों ने गलती की, क्या ये पॉसिबल है या नहीं। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले हम लोग प्रूफ करते हैं वन इक्वल टू टू कैसे हुआ। देखो भाई, अब मैं क्या बोल सकता हूं, अगर बोलूं कि भाई वी कंसीडर, ये चीज तो मैं कंसीडर कर सकता हूं मैथ में, जैसे कंसीडर करते हैं, we consider A equal to B, A equal to B. अब जरा देखो, अगर मैं ए की मल्टीप्लाई कर दूं दोनों साइड में तो देखो ए स्क्वायर हो हो जाएगा, इधर ए बी हो जाएगा। फिर बी स्क्वायर को माइनस कर दूं दोनों साइड, ए स्क्वायर माइनस का B square, A B minus का बी स्क्वायर। अब आपको पता होगा A square minus B square वाला फार्मूला लगा दो तो क्या हो जाएगा, A minus B, A plus B, और इधर यहां पर क्या हो जाएगा भैया देख लो, ए माइनस बी और बी को मैंने क्या किया, कॉमन ले लिया, बी कॉमन ले लोगे ये हो जाएगा। देखो भाई A minus B, A minus B cut गया, आया क्या A plus B equal to B. आपको पता है कि ए इक्वल टू क्या है, बी, तो मैं क्या कर सकता हूं, बी की जगह पर ए पुट कर सकता हूं। तो यहां पर क्या कर दें, देखो बच्चों फटाफट, यहां पर मैं A plus A equal to A, B की जगह पर क्या लिख दिया, ए। ये क्या हो गया, टू ए इक्वल टू ए। देखो ए ए अगर मैं कट कर दूं तो क्या आ जाएगा, टू इक्वल टू वन। तो भैया प्रूफ हो गया, ये क्या हो गया, two equal to one proof हो गया। अब बात ये उठती है कि या ये सच में प्रूफ किया जा सकता है या नहीं, क्या गलत है या ये सही है। तो यहां पर हम लोग बात करेंगे कि रियल में ये वन इक्वल टू टू proof नहीं किया जा सकता। जैसे कि मेरे पास एक मोबाइल हो तो क्या इसको दो बोल सकते हो, या तुम्हारे पास एक घर है तो बोल सकते हो कि मेरे पास दो घर हैं, क्योंकि भाई two equal to one proof करने का यही मतलब है कि जहां जहां टू होगा वहां वन लिख सकते हो, जहां जहां वन है वहां पर टू लिख सकते हो। तो भाई मैं, मेरा नाम भाई मैं एक हूं ना, मैं बोल दूं क्या मैं डबल रोल में भाई आ सकता हूं, क्या मैं दो हो सकता हूं? नहीं। तो मैथ गलत हो जाएगी अगर हम टू इक्वल टू वन लिखना प्रारंभ कर दें। तो कहीं पर तो मैंने गलती की, तो गलती कहां पर की है देख लो भाई। मैथ में एक छोटा सा बच्चों कॉन्सेप्ट है, किसी भी चीज को जैसे मैं लिखूं कि भाई p अपॉन में जीरो, तो ये बच्चों पॉसिबल नहीं है, इसको कहते हैं अनडिफाइंड। भाई ये क्या है, अनडिफाइंड चीज है, ये डिफाइन नहीं की जा सकती, ये डिफाइन नहीं हो सकती है। किसी की भी नीचे जीरो लिख दो वो डिफाइन नहीं हो सकता है, वो इनफाइनाइट होता है। तो भाई मैथमेटिक्स में पी अपॉन जीरो को डिफाइन नहीं कर सकते, पी की जगह पर वन टू थ्री कुछ भी हो सकता है। अब जरा बच्चों गलती जानते हो कहां पर मैंने की है बच्चों, यहां पर अगर आ जाओ, जो ये चीज मैंने लिखी है बच्चों, ये वाली चीज, इसको, इसको मैंने कट किया है a minus b, a minus b, ये गलत तरीके से कट किया है। क्यों? अगर देखो बच्चों इसको मैं यहां पर लिखूं a minus b a plus b equal to a minus b और बी। जरा देखो ए माइनस बी अगर इस साइड लेकर आऊं तो देखो a minus b a plus b upon में a minus b equal to b, भाई ऐसे लिख सकते हैं। अब जरा बताओ, जैसे कि मैंने ए की जगह पर बी पुट कर दिया या बी की जगह पर ए पुट कर दिया, यहां पर अगर मैं इस स्टेप के आगे ये ना करता, इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं और बी की ए की जगह पर बी पुट कर दूं तो क्या हो जाएगा, जरा बताओ मुझे। देखो यहां पर a minus b a plus b equal to यहां पर पुट कर दूं बी तो क्या हो जाएगा, b minus b equal to b. जरा बताओ ये कट जाएगा, ये तो जीरो आएगा। अब बताओ a minus b a plus b upon में जीरो अगर लिख दिया जाए तो ये डिफाइन नहीं किया जा सकता, क्योंकि किसी के नीचे अगर जीरो आ गया तो वो डिफाइन नहीं होता है। तो इसके बाद जो मैंने ये चीज कट की थी, ये चीज गलत तरीके से हम लोगों ने किया, ये तरीका गलत है कट करने का। कट करने का तरीका ये है कि a minus B और a minus B से दोनों तरफ डिवाइड करोगे तो बच्चों जैसे ही डिवाइड करोगे a minus B से तो देखो यहाँ a minus B नीचे आ जाएगा और यहाँ पर a minus b a minus b cut जाएगा, b आएगा। फिर अगर हम लोग यहाँ पर a की जगह b put करें तो जीरो आ जाता है, जो कि डिफाइन नहीं है। तो यहां से हम लोग तरीका गलत लगाते लगा देते हैं और तरीका गलत लगाने के कारण हम लोग two equal to one proof कर देते हैं, तो ये चीज पॉसिबल नहीं है। अगर दूसरा एग्जाम्पल लो तो बच्चों एक चीज और मैं बता देता हूं, इसी को अगर मैं बोलूं कि किसी जीरो इक्वल टू जीरो होता है, जीरो इक्वल टू जीरो होता है, और अगर मैं बोलूं कि जीरो में भैया फोर से मल्टीप्लाई कर दो और जीरो में फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब अगर मैं जीरो और जीरो को कट कर दूं तो four equal to five proof कर सकता हूं। तो भाई जो बुद्धिमान लोग one two equal to one proof कर सकते हैं उनको भाई four equal to five proof कर दो, यहाँ पर हंड्रेड क्रॉस में टू हंड्रेड कर दो, hundred equal to two hundred proof हो जाएगा। तो गलत तरीके लगा करके two equal to one proof किया जा सकता है। ठीक है बच्चों, तो ये पॉसिबल नहीं है। मैंने आपको ये बता दिया कैसे लोग प्रूफ कर, करते हैं और ये भी बता दिया कि कहां पर गलती करते हैं। तो ये रहा आज का टॉपिक। आज हम लोगों ने बड़ी अच्छी चीज सीखी है बच्चों। नेक्स्ट टाइम आएंगे तो एक नई चीज बताएंगे जो चीजें आप लोगों को कंफ्यूज करती हैं। तो बच्चों ऐसे ही ट्रिक या ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट जानने के लिए आप लोग क्या करो, सब्सक्राइब कर लो Top Coaching को और बच्चों फॉलो करो, अच्छे चीजें आप लोगों को पता चलती रहेंगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई चीज के साथ।